जय हिंद दोस्तों, welcome to Shaurya Classes. आज का हमारा Topic है BA program 3rd Year 6th Semester का। जी हाँ, 3rd Year 6th Semester का, और सब्जेक्ट का नाम है Political Science। जी हाँ, राजनीतिक विज्ञान। और बुक का नाम है संघर्ष और शांति निर्माण, conflict and peace building. राजनीतिक विज्ञान का ये जो चैप्टर है, अक्सर देखा गया है कि ये वाला क्वेश्चन इस चैप्टर में से बार-बार देखने को मिला है। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस पूरी बुक के हम 8 से 10 क्वेश्चन लेके आने वाले हैं, और आप इन वीडियो को अगर एक बार भी देखते हैं तो आपको पूरी बुक समझ में आ जाएगी। तो आज हम पहले चैप्टर की बात करते हैं। पहले चैप्टर का नाम है संघर्ष की समझ। जी हाँ, संघर्ष। आपने अक्सर सुना होगा कि संघर्ष क्या होता है। इस चैप्टर में बेसिकली बताया गया है कि संघर्ष क्या है, संघर्ष के प्रकार क्या है, संघर्ष क्यों होता है। तो बहुत सिंपल चैप्टर है, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं संघर्ष क्या होता है। हमें सभी को पता है कि भाई जब समाज में दो या दो से अधिक व्यक्ति एक साथ रहते हैं, या जब समाज में जो इंसान रहते हैं, तो वहाँ पे संघर्ष होना अनिवार्य है। वहाँ पे संघर्ष होता ही होता है। संघर्ष क्यों होता है, संघर्ष होने का रीजन क्या है, समस्या होने का रीजन क्या है? समस्या होने का रीजन है, संघर्ष होने का रीजन है, फाइट होने का रीजन एक ही होता है कि जब लोगों की जरूरतें पूरी नहीं होती, उनकी नीड फुलफिल नहीं होती, तभी लोग संघर्ष करते हैं। जी हाँ, संघर्ष क्यों उत्पन्न होता है? बुनियादी जरूरतों का पूरा ना होना ही संघर्ष उत्पन्न करता है। जब जैसे समाज में इतने सारी असमानता है, इतने सारे भेदभाव है, जब इतनी असमानता होने के बावजूद ही समाज में संघर्ष उत्पन्न होता है। संघर्ष उत्पन्न होने का कारण क्या है? आवश्यकताओं का पूरा ना होना। भाई आवश्यकताएं हमारी क्या होती है? रोटी, कपड़ा, मकान, भोजन, पानी, आवास, यही तो आवश्यकताएं। जब लोगों की आवश्यकताएं पूरी नहीं होगी, जब लोगों को भोजन नहीं मिल पाएगा, पानी नहीं मिल पाएगा, सुरक्षा नहीं मिल पाएगी, आत्मसम्मान या अधिकार नहीं मिल पाएगी, या उनके साथ भेदभाव किया जाएगा, असमानता की जाएगी, तभी लोग संघर्ष करते हैं। जैसे सिंपल सी बात है, अभी हम पाकिस्तान का एग्जाम्पल ले सकते हैं। अभी पाकिस्तान में भोजन की कमी है, अनाज की कमी है, तो लोग अनाज के लिए लड़ाई कर रहे हैं। अगर यही हाल आपके क्षेत्र में हो जाए, आपके क्षेत्र में अगर 3 दिन तक पानी ना आए या पानी ही ना आए 4 दिन या एक हफ्ते तक, तो आप भी पानी के लिए फाइट करना शुरू कर दोगे, लड़ाई करना शुरू कर दोगे। या फिर घर ना मिले, या फिर आपको आपकी सुरक्षा आपको फील हो कि भाई आप अभी सुरक्षित नहीं हो, तो आप संघर्ष करना शुरू कर दोगे। संघर्ष बेसिकली एक शब्द होता है जो कि अशांति को या जो कि फाइट को प्रदर्शित करता है। संघर्ष तब होता है जब मानव की आवश्यकताएँ पूरी नहीं होती या जब जब लोगों की बेसिक नीड, बुनियादी ज़रूरतें पूरी नहीं होती, तो लोग उन बेसिक नीड को पूरी करने के लिए संघर्ष करते हैं। जी हाँ, अब ये संघर्ष कितने प्रकार का होता है, संघर्ष क्या होता है, शायद अब आपको समझ में आ गया होगा कि संघर्ष क्या होता है। जब आपको आपके अधिकार नहीं दिए जाएँगे, आपको रोटी कपड़ा मकान नहीं दिया जाएगा, तो आप भी सरकार से संघर्ष करोगे, लोगों से संघर्ष करोगे। जिनके पास पैसा नहीं है वो उनसे संघर्ष करेंगे जिनके पास पैसा है, चाहे वो मेहनत से करे या फिर वो चोरी करके करे, तो वो एक प्रकार का संघर्ष ही होएगा। समाज में फाइट का एक ऐसा माहौल क्रिएट कर दिया जाएगा। तो सिंपल सी बात है, अब संघर्ष के प्रकार। अब हम बात करते हैं कि संघर्ष के प्रकार या उनके आयाम क्या हैं। भाई संघर्ष किन चीज़ों में होता है? दो या दो अधिक व्यक्तियों के बीच में जब कोई फाइट होती है, विवाद उत्पन्न होता है, तभी संघर्ष होता है। अब चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे वो मनोवैज्ञानिक हो, चाहे वो सांस्कृतिक हो, चाहे वो आर्थिक हो, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे वो ऐतिहासिक हो, भाई जब दो व्यक्तियों के बीच में, दो संगठनों के बीच में, दो समाज के बीच में जब विवाद उत्पन्न होता है, तभी संघर्ष रूप अख्तियार करता है। अब संघर्ष के प्रकार में अगर हम राजनीतिक संघर्ष की बात करते हैं तो दो राजनीतिक पार्टियों के बीच में जो विवाद होता है, वैचारिक जो विवाद होता है विचारधारा का, वह भी वो भी तो एक संघर्ष है। जैसे कि बीजेपी और आम आदमी पार्टी, बीजेपी और कांग्रेस पार्टी, इनमें, इन पार्टियों में, दो राजनीतिक पार्टियों में आपस में अक्सर संघर्ष देखने को मिलता है, अक्सर वाद विवाद देखने को मिलता है, अक्सर वहाँ पे लड़ाई झगड़े देखने को मिलते हैं। तो हम कह सकते हैं कि राजनीतिक विचारधारा का अलग होना भी संघर्ष को जन्म देता है। जैसे आप किसी भी दो पार्टियों के बीच का एग्जाम्पल लिख सकते हो यहाँ पे। इसी प्रकार से मनोवैज्ञानिक संघर्ष क्या होता है? भाई मनोवैज्ञानिक संघर्ष होता है कि आपका मन कुछ और बोल रहा है, लेकिन आप ये सोच रहे हो कि अगर मैं ये कार्य करूँगा तो समाज कुछ और बोलेगा। मनोवैज्ञानिक में एक इंसान की इंसान के भीतर उसकी उसके अंतरात्मा से संघर्ष होता है। <clears throat> अक्सर यहाँ पे देखा गया है और आपके साथ भी हुआ होगा कि जब भी आप कोई ऐसा कार्य करने की सोचते हो तो आपका मन में ये कार्य आता है, यार अगर मैंने ये किया तो समाज इस बारे में क्या बोलेगा, क्या मुझे ये कार्य करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। जैसे कोई ऐसा समाज है जो कि अभी तक पीढ़ी दर पीढ़ी माता-पिता की मर्जी से ही शादी करते थे, परंतु अगर कोई पुत्र या पुत्री अपने समाज से बाहर किसी दूसरी कास्ट या फिर जाति में शादी करने की सोचता है तो वो पहले अपने मन से पूछता है कि अगर मैं ऐसा करूँगा तो मेरे माँ बाप एक्सेप्ट नहीं करेंगे या मेरा समाज एक्सेप्ट नहीं करेगा, तो शायद मुझे शादी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। ऐसे और भी अनेकों एग्जाम्पल हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो शादी का ही हो।
तो इसमें व्यक्ति का व्यक्ति से खुद से संघर्ष होता है कि खुद से विवाद होता है कि ये होने पर क्या ये चीज़ हो पाएगी या नहीं। इसके साथ साथ है सांस्कृतिक संघर्ष। सांस्कृतिक संघर्ष में अक्सर देखा गया है कि दो संस्कृतियों के मध्य या दो से अधिक संस्कृतियों के मध्य संघर्ष देखने को मिला है। जैसे भारतीय सभ्यता या भारतीय संस्कृति और यूरोपियन संस्कृति, भारतीय पहनावा और यूरोपियन पहनावे के बीच में अक्सर देखा गया है। जो पुराने, जो कुछ लोगों का मानना है कि भाई भारतीय संस्कृति अच्छी है, कुछ लोगों का मानना है कि भाई यूरोपियन संस्कृति अच्छी है। तो यहाँ पे जब संस्कृति के बीच में कोई भेदभाव किया जाता है या असमानता की जाती है तो अक्सर वो संघर्ष उत्पन्न किया जा सकता है। इसके बाद होता है आर्थिक, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है और ये शायद सबसे इजी भी है। आर्थिक संघर्ष तभी उत्पन्न होता है जब एक गरीब व्यक्ति की आवश्यकताएँ पूरी नहीं होती और एक एक ऐसा इंसान है अमीर जिसके पास खाने को बहुत कुछ है, परंतु एक गरीब ऐसा है जिसने अभी खाना खाया तो उसको शाम का पता नहीं, अगले दिन का पता नहीं कि उसे खाना मिलेगा, भोजन मिलेगा या नहीं। तो ये आर्थिक असमानता भी संघर्ष को उत्पन्न करती है। समाज में कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास समाज के बहुसंख्य संसाधन हैं और समाज के बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास समाज की एक मुट्ठी भर आय तक नहीं है। तो जब आर्थिक असमानता होती है, जब राजनीतिक असमानता होती है, जब मनोवैज्ञानिक जब भेदभाव होता है आपस में, जब सांस्कृतिक असमानता होती है, तभी संघर्ष उत्पन्न होता है। संघर्ष का अर्थ होता है विवाद होना, संघर्ष का अर्थ होता है किसी प्रकार में से अशांति उत्पन्न होना या फिर किसी प्रकार की समस्या उत्पन्न हो जाना या फिर फाइट का ऐसा एक सिनेरियो तैयार किया जाना। अब आओ जाओ, आ जाओ जी सामाजिक संघर्ष। समाज में जैसे एक समाज में भाई बहुत सारे व्यक्ति रहते हैं तो वहाँ हिंदू भी है, मुस्लिम भी है, सिख भी है, ईसाई भी हैं, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य भी हैं, ही भी है, शी भी हैं। तो समाज में जो जब किसी व्यक्ति की आवश्यकता पूरी नहीं होती या उसकी वांट या उसकी विश पूरी नहीं होती तो वो दूसरे व्यक्ति से संघर्ष करने की कोशिश करता है। तो वो समाज में रहते हुए जो संघर्ष उत्पन्न होते हैं तो वो उसे सामाजिक संघर्ष के नाम से जानते हैं। ऐतिहासिक संघर्ष जो इतिहास में हुए हुए हैं भाई, जैसे मुगलों के काल में हो गया, जैसे गुप्त के काल में हो गया, तो इतिहास में जो संघर्ष हुए हैं उन्हीं को ही हम ऐतिहासिक संघर्ष के नाम से जानते हैं। तो बेसिकली अब आपको एक एक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है कि संघर्ष होता क्या है। संघर्ष होता है विवाद उत्पन्न होना। अब ये विवाद किसी भी प्रकार से हो सकता है। अब हम बात करते हैं संघर्ष में होता क्या है। भाई जो संघर्ष होता है संघर्ष में अक्सर देखा गया है दो प्रकार के संघर्ष सामने आते हैं, एक सकारात्मक, एक नकारात्मक। अब हम बात करते हैं सकारात्मक संघर्ष कौन सा होता है और नकारात्मक संघर्ष कौन सा होता है। जब हम बात करते हैं सकारात्मक संघर्ष की, तो अक्सर देखा गया है कि सकारात्मक संघर्ष जो होता है वो लोगों की आज़ादी के लिए संघर्ष किया जाता है, वो अन्याय के खिलाफ लड़ाई लड़ी जाती है, वो समस्या का समाधान करने के लिए संघर्ष किया जाता है, वो समाज के हित के लिए किया जाता है, वो समाज के कल्याण के लिए संघर्ष किया जाता है। उदाहरण के लिए हम बात कर सकते हैं, हैं यहाँ पे कि भारत ने आज़ादी की लड़ाई लड़ी अंग्रेजों से। जी हाँ, भारत पे उपनिवेश था इंग्लैंड तक का, तो भारत ने जब आज़ादी की लड़ाई लड़ी तो उस टाइम भी तो संघर्ष हुआ भाई। हमारा संघर्ष किसके साथ हुआ था? हमारा संघर्ष अंग्रेजों के साथ हुआ था, उससे पहले ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ हुआ था। तो हमने जो लड़ाई लड़ी उसमें संघर्ष तो हुआ है, उसमें हाथापाई तो हुई है, उसमें फाइट तो हुई है, उसमें विवाद तो हुआ है। तो इसी को ही संघर्ष कहा जाता है, क्योंकि आज़ादी से पहले भी लोगों की इच्छाएँ पूरी नहीं हुई थी, लोगों के साथ भेदभाव किया जाता था, आर्थिक रूप से, राजनीतिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से, सामाजिक रूप से, है ना, और धार्मिक रूप से। तो उन सब चीज़ों को उन सब चीज़ों को सही करने के लिए, समानता करने के लिए भारतीय जवानों ने, भारतीय क्रांतिकारियों ने अपने प्राणों की आहुति दे दी। तो हम कह सकते हैं कि सकारात्मक संघर्ष एक संघर्ष का ऐसा रूप होता है जो कि आज़ादी के लिए लड़ा जाता है, या जिसमें अन्याय के खिलाफ जब कोई लड़ाई लड़ते हैं तो उसे सकारात्मक संघर्ष के रूप में देखा जा सकता है। इसके साथ साथ हम कह सकते हैं कि भाई सकारात्मक संघर्ष समस्या का समाधान ढूँढने के लिए किया जाता है। भाई जैसे जैसे हमारी समस्या थी आज़ादी के समय, आज़ादी से पहले कि भाई अंग्रेज हमारी समस्या थी, तो हमारा समाधान क्या होगा कि अंग्रेजों को यहाँ से हटा दो तो हमारी समस्या समाप्त हो जाएगा। हमारी समस्या का जो जो संघर्ष अंग्रेजों से है ना, अगर अंग्रेज भारत छोड़ के चले जाएंगे तो हमारी समस्या का समाधान हो जाएगा। इसीलिए इसी के साथ साथ समाज हित के लिए जो सकारात्मक संघर्ष होता है वो केवल एक व्यक्ति के लिए नहीं होता, केवल एक जाति के लिए नहीं, वो पूरे समाज के हित के लिए होगा, वो पूरे समाज के कल्याण के लिए होगा। जी हाँ, और समाज में सभी व्यक्तियों का सम्मेलन किया जाता है। इसी प्रकार से अगर हम बात करते हैं नकारात्मक संघर्ष की, तो नकारात्मक संघर्ष एक ऐसा संघर्ष होता है जो कि समाज को विनाशकारी रूप में ले जाता है। जी हाँ, जैसे कि हम देखते हैं, जैसे कोई फाइट हो जाती है किसी दो मुल्कों के बीच में, जैसे अभी रशिया और यूक्रेन की फाइट हो रही है, तो वो उसमें दो देशों की सरकार के बीच में फाइट हो रही है, परंतु वहाँ पे जो समाज में व्यक्ति रह रहे हैं उनका विनाश हो रहा है। तो नकारात्मक संघर्ष एक्चुअली में वो होता है जो कि समाज में विना, जो समाज को विनाशकारी मोड़ के ऊपर ले जाता है। इसी के साथ साथ जो कि हमेशा के लिए नुकसान उठाने, उठाया जाता है। जब भी हम नकारात्मक संघर्ष की बात करते हैं तो वहाँ पे समाज को हमेशा के लिए नुकसान उठाना पड़ता है। जैसे दूसरे विश्व युद्ध में अमेरिका ने हिरोशिमा और नागासाकी जापान के ऊपर दो परमाणु बमों को छोड़ दिया था, लिटिल बॉय और फैटमैन। तो आज भी उसके जो नुकसान हैं, उस परमाणु बम के नुकसान आज भी देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर हम सकारात्मक की बात करते हैं तो जब भारतीय क्रांतिकारियों ने अपनी आज़ादी के लिए फाइट करी थी तो समाज में उसके बाद शांति स्थापित होगी, सरकार स्थापित होगी, लोगों का हित हुआ, लोगों की समस्या का समाधान हुआ। परंतु नकारात्मक में क्या हुआ है कि समस्या हमेशा के लिए बरकरार रह जाती है। इसी के साथ साथ है, संघर्ष कभी समाप्त नहीं होता। भाई <clears throat> जो नकारात्मक होती है ना, जब नकारात्मक संघर्ष होता है तो वो संघर्ष वो बैर के रूप में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब वो पीढ़ी दर पीढ़ी पीढ़ी दर पीढ़ी वो संघर्ष चलता ही रहता है। एक सर, एक देश ने दूसरे देश पे आक्रमण करा, दूसरे ने फिर पहले पे, फिर पहले ने फिर दूसरे पे। यहाँ पे हम नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो भारत और पाकिस्तान की भी, ये संघर्ष कभी समाप्त नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये संघर्ष दोनों राजनीतिक, दोनों सरकारों के मध्य है। उससे ज़्यादा पाकिस्तान के जो जनता है, पाकिस्तान के सिलेबस में वहाँ के लोगों के मन में भारत के प्रति एक संघर्ष उत्पन्न किया हुआ है। तो ये संघर्ष कभी समाप्त नहीं हो सकता जब तक लोगों के अंदर भाईचारा नहीं आता। अभी हमने देखा संघर्ष के दो रूप, सकारात्मक संघर्ष और नकारात्मक संघर्ष। आपका क्वेश्चन कुछ इस प्रकार के से आ सकता है कि भाई संघर्ष के सकारात्मक और नकारात्मक पहलुओं का, पहलुओं की विवेचना कीजिए। तो सकारात्मक में आप कर देना आज़ादी के लिए लड़ाई, अन्याय के लिए लड़ाई, समस्या के समाधान के लिए, समाज के हित के लिए, समाज के कल्याण के लिए। तो एक दो तीन चार पाँच पॉइंट हो गए, तो इनको आप एक्सप्लेन कर सकते हो भाई आज़ादी के लिए लड़ाई। सकारात्मक संघर्ष में अक्सर देखा गया है कि ये एक प्रकार का ऐसा संघर्ष होता है कि जिसमें आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी जाती है। संघर्ष तभी उत्पन्न किया जाता है, संघर्ष तभी उत्पन्न होता है जब लोगों की आवश्यकताएं पूरी नहीं होती, जब लोगों के साथ असमानता का व्यवहार किया जाता है। जैसे उदाहरण के लिए भारत, भारत ने अपनी आज़ादी की लड़ाई उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले, तो आप अपने शब्दों में एक्सप्लेन कर सकते हो। अब हम बात करते हैं राजनीतिक विचार। इसी प्रकार से आप इन सब, इन सब चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हो। अब हम बात करते हैं राजनीतिक विचार। भाई संघर्ष के कुछ विचार होने चाहिए। संघर्ष जब भाई संघर्ष आज से थोड़ी ना हुआ है, जब समाज में दो दो से अधिक व्यक्ति एक साथ रहने शुरू हुए हैं तभी तो संघर्ष हुआ है। पुराने समय में भी तो संघर्ष था, ऐतिहासिक काल में भी तो संघर्ष था, गुप्त काल में भी संघर्ष था, मौर्य काल में भी संघर्ष था, है ना, है ना। और वैदिक काल में भी तो संघर्ष था। तो इतिहास में जब भी संघर्ष हुआ था तो इतिहास के कुछ राजनीतिक चिंतनों ने, जी हाँ, राजनीतिक चिंतनों ने, अगर हम राजनीतिक चिंतनों की बात करते हैं तो यहाँ पे मैकियावेली और थॉमस हॉब्स दो राजनीतिक चिंतन है। इनका मानना है कि समाज में राजनीतिक विचारधारा के द्वारा ही संघर्ष को समाप्त किया जा सकता है। मैकियावेली और थॉमस हॉब्स ने अपनी पुस्तकों में संघर्ष के बारे में काफ़ी एक्सप्लेन किया हुआ है। उनका मानना है कि संघर्ष को अगर समाप्त करना है तो राजाओं को पूरा अधिकार दिया जाना चाहिए। अब राजा कौन है भाई? भाई राजा वो होते हैं जो एक देश के ऊपर अधिकार करते हैं, एक समाज के ऊपर अधिकार करते हैं, एक अपनी जो उनकी बाउंड्री होती है उस क्षेत्र पे उनका पूरा अधिकार होता है। पुराने समय में तो राजा होते थे, आज के टाइम में सरकार हो गई, एमपी एमएलए निगम पार्षद हो गए। पुराने टाइम में तो राजा ही होते थे, चाहे वो भारत का इतिहास हो, क्या वो यूरोप का हो, क्या वो एशिया का हो, है ना। तो इनका मानना है कि राजाओं को पूरा अधिकार दिया जाना चाहिए जब तक आज के टाइम में सरकार को अधिकार है संघर्ष समाप्त कराने का, संघर्ष को सॉल्यूशन उनका करने का, उस टाइम पे राजाओं के पास होता था। तो राजाओं के पास जब अधिकार होगा तो राजाओं ही, सरकार ही कोई ऐसी ताकत जो समाज में जो व्यक्तियों के बीच में जो वाद विवाद हो रहे हैं उनको समाप्त वही कर सकते हैं जिसके पास पावर हो, है ना, जिसके पास सैनिक हो, जिसके पास पैसा हो। तो आज के टाइम में ये सरकार होती है, आज के टाइम में ये अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, सरकार है। परंतु पुराने टाइम में क्या होता था, राजा होता था। इसीलिए पुराने समय में राजाओं की आवश्यकता हुई थी कि समाज में शांति स्थापित करने के लिए, समाज में असमानता को समाप्त करने के लिए, उस समय के अनुसार जो भी कंडीशन थी। अब हम बात करते हैं भाई संघर्ष के प्रकार। अगर हम बात करते हैं, अगर हम यहाँ बात करें कि भाई संघर्ष के प्रकार कितने हैं, तो आपसे पूछा जा सकता है भाई संघर्ष के चार प्रकार कौन-कौन से हैं। अगर हम संघर्ष के चार प्रकार की बात करते हैं तो सबसे पहले आता है अंतर व्यक्तिगत संघर्ष, उसके बाद आता है पारस्परिक संघर्ष, उसके बाद आता है अंतर समूह संघर्ष, उसके बाद आता है अंतर समूह संघर्ष। जी हाँ, मैं फिर से यहाँ पर बताता हूँ, अंतर व्यक्तिगत संघर्ष, पारस्परिक संघर्ष, अंत समूह संघर्ष और अंतर समूह संघर्ष। अब हम इनकी बात करते हैं। भाई अंतर व्यक्तिगत संघर्ष कौन सा होता, कौन सा होता है? अंतर व्यक्तिगत संघर्ष उस संघर्ष को कहा जाता है जो व्यक्ति के भीतर उत्पन्न होता है। भाई जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर कोई भी, अगर कोई इंसान, अगर मान लो जैसे कि लव मैरिज होती है, कोई व्यक्ति अगर लव मैरिज करता है तो वो पहले सोचता है कि भाई अगर मैं लव मैरिज करता हूँ तो मेरे इसका इम्पैक्ट क्या होगा, क्या मेरी फैमिली उसे एक्सेप्ट करेगी या नहीं करेगी, क्या मेरा समाज उसे एक्सेप्ट करेगा या नहीं करेगा। तो व्यक्ति अपने अंतर अंतर आत्मा से खुद पूछता है कि भाई ये अगर मैं ये कार्य करता हूँ तो उसका इफेक्ट ये होगा, तो क्या मुझे ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। व्यक्ति के ऊपर, व्यक्ति के अंदर खुद से लड़ाई चलती है कि भाई मैं ऐसा करूं ना करूं। आपके साथ भी अक्सर आपने काफ़ी बार ऐसा किया होगा कि आपकी खुद से लड़ाई होती है अंतर आत्मा से कि भाई मेरे ये करने के बाद ये हो सकता है, पर मैं ये करना चाहता हूँ, पर मैं अपने परिवार को भी भी खुश करना चाहता हूँ। तो दोनों चीज़ों में आपको कहीं ना कहीं एक ऐसा निर्णय लेना पड़ेगा जो कि आपके लिए भी और आपके परिवार के लिए भी, दोनों के लिए सही हो। तो इसका एक एग्जाम्पल मैंने बताया जैसे कि लव मैरिज होती है। इसके बाद होता है पारस्परिक संघर्ष। पारस्परिक संघर्ष में क्या होता है, दो व्यक्ति या दो संगठनों के बीच में संघर्ष होता है। भाई जैसे कोई भी दो व्यक्ति हो सकता है, आप हो सकते हैं, आपके पड़ोस वाला भी हो सकता है, आप आप और आपके पड़ोस वाले के बीच में किसी चीज़ पे विवाद हो रहा है, फाइट हो रही है, तो वो संघर्ष हो जाता है। हो सकता है दो संगठनों के बीच में हो, है ना, वो संगठन कोई भी हो सकते हैं, एक्स वाई जेड कोई भी हो सकता है, जैसे आम आदमी पार्टी के बीच में और जैसे बीजेपी के के बीच में, किसी प्रकार के बीच में। अब है अंत समूह संघर्ष। अंत समूह संघर्ष में क्या होता है, दो समूह जो भिन्न भिन्न होते हैं, जी हाँ, जो दो समूह भिन्न भिन्न, यहाँ पे दो व्यक्ति हैं, यहाँ पे दो समूह भिन्न भिन्न, जैसे अमीर और गरीब के बीच में, ब्राह्मण और क्षत्रियों के बीच में, किसी दो कास्ट के बीच में हो सकता है, दो समूहों के बीच में ये जब संघर्ष होता है तो उसे अंत समूह संघर्ष के नाम से जानते हैं। अब अंतर समूह संघर्ष में क्या होता है, समूह के अंतर्गत ही संघर्ष होता है, संगठनों के अंदर ही। जैसे आपने देखा हो, जैसे कि कांग्रेस पार्टी है, अगर यहाँ पे कांग्रेस पार्टी और बीजेपी पार्टी के बीच में अगर संघर्ष होता है, वाद विवाद होता है, तो वो अंत समूह संघर्ष कहलाते हैं। अगर कांग्रेस पार्टी के अंदर ही कांग्रेस पार्टी के दो नेताओं के बीच में संघर्ष हो रहा है तो उसे अंतर समूह संघर्ष के नाम से जानते हैं। समझ में अब आपको आ गया है। अगर एक पार्टी के बीच में दो नेताओं के बीच में या उस पार्टी के बीच में दो व्यक्ति या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में संघर्ष होता है तो उसे अंतर समूह संघर्ष के नाम से जाना जाता है, है ना। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे विभिन्न प्रकार के संघर्ष, इसके अलावा और कौन से होते हैं। अब विभिन्न प्रकार के संघर्ष, अभी आपने चार प्रकार के, के संघर्षों को पढ़ा, इसके साथ ही साथ है यहाँ पे संघर्ष और भी हैं। एक होता है स्थायी शांति के लिए संघर्ष किया जाता है, एक अस्थायी शांति के लिए संघर्ष होता है, एक शारीरिक धमकी होती है, एक शस्त्रों की होड़ होती है। ये बहुत सिंपल है, अब आपको समझ में आ जाएगा। भाई स्थायी शांति के लिए जो संघर्ष किया जाता है वो अस्तित्व की लड़ाई होती है।
जी हाँ, वो अस्तित्व की लड़ाई होती है, वो सम्मान के लिए फाइट की जाती है। जैसे भारत ने जब आज़ादी की लड़ाई लड़ी तो वो स्थायी शांति के लिए था, क्योंकि हर छोटे छोटे कुछ कुछ सालों के बाद भारत में आंदोलन हो रहे थे अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ। तो क्यों ना एक ऐसा आंदोलन कर दे, क्या क्यों ना एक ऐसी फाइट कर दें कि अंग्रेजों को यहाँ से भगा के अब पूरे रूप से शांति स्थापित की जाए। तो उस समय जो हमारी फाइट थी वो हमारे अस्तित्व की थी, हमारे स्वराज की फाइट थी, हमारे खुद के अधिकारों की फाइट थी। तो स्थायी शांति में अक्सर दो प्रकार के संघर्ष देखने को मिलते थे। स्थायी शांति संघर्ष तब होता है जब अस्तित्व के लिए लड़ाई लड़ी जाती है, जब सम्मान के लिए लड़ाई लड़ी जाती है, जब असमानता को समाप्त करने के लिए लड़ाई लड़ी जाती है, जब अधिकारों को पाने के लिए लड़ाई लड़ी जाती है, जब समाज में शांति बनाने के लिए लड़ाई लड़ी जाती है। तो कितने सारे पॉइंट हो गए इसके, आपके चार पॉइंट हो गए। इसी के साथ साथ है अस्थायी शांति। अस्थायी शांति संघर्ष में क्या होता है, जब तनाव अधिक हो जाता है। भाई जैसे रूस और यूक्रेन के बीच में अभी फाइट अभी तक हो रही है, एक साल से ऊपर हो चुका है, अभी भी तनाव अधिक है, तो क्या वहाँ पे शांति है? नहीं, वहाँ अशांति उत्पन्न हुई है। क्या पता कब रूस या क्या रूस यूक्रेन के ऊपर अटैक कर दे और ज़्यादा बमबारी कर दे, या कब यूक्रेन रूस के ऊपर और ज़्यादा बमबारी कर दे, तो वहाँ पे हमेशा अशांति उत्पन्न रहती है। तो यहाँ पे शांति की गारंटी नहीं दी जा सकती। एक प्रकार से ये ऐसी कंडीशन होती है, ऐसी स्थिति होती है जहाँ पे अस्थायी शांति उत्पन्न होती है। इसी प्रकार से अगर भारत पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर जो गांव बसे हुए हैं तो वहाँ पे शांति की गारंटी नहीं दी जा, जा सकती। क्यों? चा, क्या पता कल पाकिस्तान से एक तोप का गोला आके किसी गांव में आ जाए, है ना। तो इस प्रकार के क्षेत्रों में अशांति मतलब अस्थायी शांति होती है, वहाँ पे तनाव अधिक देखने को मिलता है। भाई भारत पाकिस्तान की सीमा पे जितने गांव हैं वहाँ पे अधिक तनाव देखने को मिलता है। तो ये अस्थायी शांति वाले क्षेत्र होते हैं, तो यहाँ पे शांति की गारंटी नहीं दी जा सकती। इसके बाद होता है शारीरिक धमकी। आप और हम सभी ने इस प्रकार के शब्दों को सुना हुआ है कि भाई मैं तेरा दांत तोड़ दूंगा, मैं तेरी हड्डी तोड़ दूंगा, है ना। तो इस प्रकार की जो शारीरिक धमकी होती है ये खुले संघर्ष को चुनौती देती है या ये खुले संघर्ष को बुलाती है। जब दो व्यक्ति की आपस में फाइट होती है तो वो कहते हैं भाई मैं तेरा दांत तोड़ दूंगा, मैं तेरी हड्डी तोड़ दूंगा, है ना, मैं तेरा सर फोड़ दूंगा। तो ये शारीरिक धमकी होती है। जब एक व्यक्ति या जब एक समूह दूसरे व्यक्ति या दूसरे समूह पे अटैक करता है और वो शारीरिक रूप से उसको चोट पहुंचाने की कोशिश करता है तो ये खुला संघर्ष है। होता है ना भाई खुला संघर्ष, आ बैल मुझे मार। इसी के साथ साथ है यहाँ पे क्या, इस प्रकार के संघर्ष में सेना को शामिल होना पड़ता है। जी हाँ, जब भाई जब आपके समाज में दो गुटों के बीच में फाइट हो जाती है, दो समूहों के बीच में हाथापाई हो जाती है, है ना। जैसे सिंपल सी बात है, आपके घर में अगर आपकी और आपके भाई की, आपकी और आपके बहन की फाइट हो रही है, आपस में हाथापाई हो रही है, है ना, तो बीच में कौन आता है? बीच में मम्मी या पापा को आना पड़ता है या किसी बड़े को आना पड़ता है। उसी प्रकार से जब समाज में दो गुटों के बीच में हाथापाई हो रही है खूब शारीरिक फाइट हो रही है, शारीरिक संघर्ष हो रहा हो रहा है, तो सेना को, पुलिस को वहाँ पे आके सॉल्यूशन को हैंडल करना पड़ता है और वहाँ पे उसको शांति में कन्वर्ट करना पड़ता है। इसके बाद होता है शस्त्रों की होड़, शस्त्रों की होड़। जी हाँ, शस्त्रों की होड़ में क्या होता है, तीव्र हिंसा होती है कि भाई भाई अधिक से अधिक शस्त्रों को यहाँ पे निर्माण किया जाता है कि अच्छा जैसे मेरे एनिमी के पास अगर पाँच परमाणु हथियार हैं तो मेरे पास आठ होने चाहिए। अक्सर देखा देखा गया है कि जिस मुल्क के पास जितने ज़्यादा परमाणु हथियार होते हैं वो मुल्क उतना ज़्यादा अपने आप को पावरफुल समझने की कोशिश करता है। हम यहाँ पे देख सकते हैं भारत और पाकिस्तान के बीच में अक्सर फाइट की, अक्सर शस्त्रों की होड़ होती है। भारत चीन के बीच में भी होती है, परंतु जो भारत के जो शस्त्र हैं वो शांतिपूर्ण सह अस्तित्व और पंचशील की नीति के अंतर्गत हैं। परंतु दूसरे मुल्कों ने जरूरी तो नहीं है कि अपने शस्त्रों को सिर्फ इसीलिए ही रखा हो अपनी सेफ्टी के लिए। जैसे आज यूक्रेन चला, आज यूक्रेन से शस्त्रों को छोड़ा जा छोड़ा जा रहा है, रूस से शस्त्रों को छोड़ा जा रहा है। तो यहाँ पे जो शस्त्रों की जब होड़ होती है ना, तो यहाँ पे तीव्र हिंसा होती है। भाई शारीरिक संबंधी जो संघर्ष होता है उसमें एक व्यक्ति एक समूह के हाथापाई हो सकती है, सर फूट सकता है, चोट लग सकती है, हड्डी टूट सकती है। परंतु जब शस्त्रों की होड़ होती है तो वहाँ पे न्यूक्लियर वेपन चलते हैं, वहाँ पे तोप चलती है, बंदूकें चलती हैं, वहाँ पे गोले चलते हैं, वहाँ पे असला बारूद जो काफ़ी काफ़ी भारी मात्रा में देखने को मिलता है। इससे तीव्र हिंसा होती है, वहाँ पे एक दो व्यक्ति नहीं मरते, वहाँ पे गांव के गांव नेस्तनाबूद हो जाते हैं, वहाँ पे शहर के शहर तबाह हो जाते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को प्लीज़ कमेंट जरूर कीजिए, क्योंकि आपके कमेंट हमारे लिए मोटिवेशन का काम करते हैं। प्लीज़ यार कमेंट जरूर करके बताएं कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब तो जरूर कर दीजिए। बस खत्म होने वाला है, पाँच सात मिनट का हो रहा है, बस ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सात मिनट का। इतने पॉइंट है कि आप, आप अपना पूरी शीट भर सकते हो। अब हम बात करते हैं कि संघर्ष के संकेतों की पहचान कैसे की जाए। भाई सिंपल सी बात है, अभी आपको बताया है मैंने कि संघर्ष को कैसे पहचानना है। भाई जब मानव की आवश्यकताएं पूरी नहीं होती या जब समाज में आवश्यकताएं पूरी ना होने पर ही संघर्ष किया जाता है, या जो बे, बेसिक बुनियादी जरूरतें हैं जब वो पूरी ना हो तो संघर्ष उत्पन्न होता है। अब आर्थिक संघर्ष मैं आपको बता चुका हूँ, राजनीतिक संघर्ष बता चुका हूँ, सांस्कृतिक सामाजिक धन का वितरण बता चुका हूँ कि भाई एक अमीर व्यक्ति है, एक गरीब व्यक्ति है। जब चंद मुट्ठी भर अमीर व्यक्तियों ने समाज के सभी संसाधनों पर अधिकार किया हुआ है और बहुत ज़्यादा बहुसंख्य लोगों के पास खाने को कुछ नहीं है, रहने को कुछ नहीं है, है ना।
तो संघर्ष तो उत्पन्न हो, होना ही है। जब धन का वितरण सामान्य नहीं होएगा, असामान्य होगा, तो धन का वितरण जब असमान होगा तो संघर्ष उत्पन्न होना है, जैसे यूएसएसआर में भी हुआ था। इसी प्रकार से राजनीतिक विवादों का होना, भाई राजनीतिक जब दो पार्टियाँ बनती है, अलग अलग पार्टी होती है, तो दोनों की विचारधारा अलग होती है। एक पार्टी दूसरी पार्टी पे तीखा टिप्पणी करता है, दूसरी पार्टी पहली पार्टी पे करता है, जो कि भारतीय राजनीतिक में अक्सर रोजमर्रा में देखा जाता है। बिना तीखा टिप्पणी किए हुए मतलब ये राजनीतिक पार्टी का अस्तित्व ही नहीं होता। इसी के साथ साथ विचारधाराओं में मतभेद, भाई राजनीतिक पार्टी में विवाद क्यों होता है? विचारधाराओं में अंतर होने की वजह से। आप में और आपके एनिमी में फाइट संघर्ष क्यों होता है? क्योंकि आपकी विचारधारा अलग है, उसकी विचारधारा अलग है, आपके सोचने समझने का तरीका अलग है, उसके सोचने समझने का तरीका अलग है। जब विचारधाराएँ अलग होती हैं, जरूरी नहीं कि ये राजनीतिक पार्टी में हो, ये आपके घर में भी हो सकता है। भाई हस्बैंड वाइफ के बीच में मतभेद क्यों है? विचारधाराओं का अंतर होना। पति पत्नी के बीच में फाइट क्यों होती है? विचारधारा का अंतर होना, है ना। समाज में अगर परिवार में कोई कोई संघर्ष होता है, क्यों? विचारधारा का अंतर होना, है ना। इसी के साथ साथ भू राजनीतिक भू राजनीतिक में हम कह सकते हैं कि भाई भूमि के लिए संघर्ष। आज जैसे पाकिस्तान ये बोलता है कि भाई जम्मू कश्मीर का जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है है ना? इसी प्रकार से अपने क्षेत्र को अपने क्षेत्र को हासिल करने के लिए भी फाइट होती है। अब जैसे चाइना यह बोलता है कि भाई अक्साई चीन उसका है तो भाई भारत भी तो अपनी सुरक्षा के लिए अपने सैनिकों को वहाँ पे तैनात करेगा। तो संघर्ष क्यों हो रहा है? भू राजनीति के के लिए, भूमि के लिए, संसाधनों के लिए। न्याय संबंध, संघर्ष तभी भी तो होता है जब न्याय नहीं मिलता। भाई कोई व्यक्ति अगर उसको न्याय नहीं मिलेगा तो वो क्या करेगा? वो अन्याय के द्वारा अपना न्याय पाने की कोशिश करता है। इसीलिए जैसे आपने भारतीय मूवी में देखा होगा, कोई व्यक्ति अगर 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 गुंडा बन जाता है, डाकू बन जाता है, क्यों? क्योंकि उसके साथ न्याय नहीं होता। समाज ने उसके साथ भेदभाव किया हुआ होता है, तो इसीलिए वो समाज को उस उस व्यक्ति को सबक सबक सिखाने के लिए वो अन्याय का सहारा लेता है, वो गुंडागर्दी करता है। तो न्याय संबंधी भी संघर्ष का एक स्रोत होता है कि अगर किसी व्यक्ति को न्याय नहीं मिलता तो भाई एक इंसान का एक लेवल होता है किसी चीज़ को झेलने का, अगर वो उस चीज़ को पार कर जाता है तो वो अन्याय का रास्ता ही अपनाएगा। अंत में मैं कह सकता हूँ कि आज तक आप इतिहास उठा लो उठा लो, जो भी फाइट हुई है, जो भी विवाद हुआ है, जो भी जो भी कुछ विवाद हुआ है, संघर्ष हुआ है, फाइट हुई है, युद्ध हुआ है, जर जोरू जमीन इन्हीं के पीछे हुआ है। अब शायद आप, जर का अर्थ होता है प्रॉपर्टी, पैसा संबंधी, जोरू को आपको पता है वुमेन्स के पीछे, मतलब एक वुमेन्स की मतलब आप कह सकते हो कि उसकी अस्मिता के पीछे, उसकी आइडेंटिटी के पीछे और ज़मीन मतलब प्रॉपर्टी के पीछे। अब हम बात करते हैं कि संकट की रोकथाम की पहचान। अब इस संघर्ष को अगर रोकथाम करना है, कि इस संकट को अगर रोकथाम करना है तो उसकी पहचान क्या किया जाए। भाई ऐतिहासिक काल से ही, आज़ादी से पहले भी बहुत सारे ऐसे महापुरुष उत्पन्न हुए हैं जिन्होंने शांति के माध्यम से समाज में असमानता को दूर करने की कोशिश की है, समाज में शांति स्थापना करने को करने की कोशिश करी है, समाज में लोगों को अधिकार और उनके साथ न्याय करने की कोशिश की गई है। इनमें हम कुछ व्यक्तियों के बारे में भी जानते हैं, जैसे महात्मा गांधी। हम सभी जानते हैं कि भाई आज़ादी में महात्मा गांधी जी का हाथ था, जहाँ पे एक साइड पे उग्र राष्ट्रवादी थे तो दूसरी साइड पे सिर्फ राष्ट्रवादी थे। एक साइड पे गर्मपंथी थे, दूसरी साइड पे नरमपंथी थे। एक साइड पे क्रांतिकारी थे, दूसरी साइड पे सिर्फ सिर्फ उदारवादी थे। तो हमने देखा है कि आज़ादी के समय में भी जहाँ पे जहाँ क्रांतिकारियों ने अपने तरीकों से आज़ादी दिलाने की कोशिश करी है, उसी प्रकार से महात्मा गांधी ने भी, भी शांति और अहिंसा के माध्यम से, अपने संघर्ष के माध्यम से भारत को आज़ादी दिलाने की कोशिश करी है। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि महात्मा गांधी ने संकट की रोकथाम के लिए अगर जब भी संघर्ष हो, जब भी ऐसी कोई आपके सामने कोई भी ऐसा ऐसा सिनेरियो आ जाता है कि भाई वहाँ पे आपको फील होता है कि भाई यहाँ पे फाइट होने वाली है या फिर यहाँ पे संघर्ष होने वाला है, तो या तो आप वहाँ पे अटैक करोगे या तो आप वहाँ डिफेंस करोगे। तो यहाँ पे अक्सर देखा गया है कि महात्मा गांधी ने शांति और अहिंसा के द्वारा ही भारत को आज़ादी दिलाने की कोशिश करी है। उनका मानना है कि अगर शांति से हम अपने कार्य करते हैं, हड़ताल करते हैं, भूख हड़ताल करते हैं, सत्याग्रह करते हैं, और वो भी सब अहिंसा के द्वारा, है ना, तब हम अपने लक्ष्य को पा सकते हैं। उसी प्रकार से नेल्सन मंडेला, जो कि दक्षिण अफ्रीका के एक बहुत बड़े नेता हैं, इन्होंने इनका मानना है कि भाई समानता करके अगर हम समाज में व्यक्तियों को समानता देते हैं, समाज में उनको अधिकार प्रदान करते हैं। इसी प्रकार से मार्टिन लूथर किंग है, अब्राहम लिंकन है, तो ये कुछ तीन चार ऐसे व्यक्ति हैं जिनका मानना है कि समाज में समानता स्थापित करके ही हम लोगों में जो असंघर्ष है, जो संघर्ष उत्पन्न हो रखा है, उसको दूर कर सकते हैं। शांति और अहिंसा के द्वारा ही इस संघर्ष को रोकथाम किया जा, जा सकता है। अब मैं आपको ये बताता हूँ एक चीज़ आपके लिए और बस ये ख़त्म होने वाला है, पाँच मिनट का हो रहा है। आपके कहने पे ही हमने आपके लिए एक, एक चीज़ लेके आए हैं। हम इसी प्रकार से पूरी बुक को आठ से दस वीडियो में, आठ से दस क्वेश्चनों में पूरी बुक कन्वर्ट कर दी जाएगी। अगर आप हमारा पहला कोर्स के साथ, अगर आप हमारे पहले कोर्स के साथ जुड़ते हो तो उसमें फुल बुक पीडीएफ नोट्स आपको दे दी जाएगी। इसी प्रकार से अगर आप हमारे सेकंड ऑप्शन के साथ जुड़ते हो तो इन पूरी बुक के पीडीएफ नोट्स के साथ साथ आपको पूरी बुक की आठ से दस वीडियो जो आनी है इस विषय की आपको पूरी देखने को मिलेगी। ये सिर्फ उन्हीं के लिए जो हमारे स्टैंडर्ड कोर्स लेते हैं। अगर आप, आप हमारे एडवांस कोर्स के साथ जुड़ते हो तो आपको पहला दूसरा ऑप्शन तो मिलता ही है, साथ के साथ लाइव स्ट्रीमिंग के साथ आप हमारे साथ जुड़ सकते हो। आप हमारे व्हाट्सएप या फिर या फिर टेलीग्राम ग्रुप में भी ऐड हो सकते हो। इसमें आप, आप अपनी क्वेरीज पूछ, पूछ सकते हो। प्लस आपके लिए कुछ ऐसी स्पेशल वीडियो होएगी जो आपके एग्जाम्स के, के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होएगी। इसमें आप ये भी बता सकते हो कि आपका वीक पॉइंट ये है या आपको, या आपका ये चैप्टर समझ में नहीं आ रहा, तो हम सिर्फ आपके लिए वो वीडियो लेके आ सकते हैं। अब हम बात करते हैं भाई, जब समाज में फाइट हो रही थी तो समाज में विश्व में शांति, अब हमने देखा प्रथम विश्व युद्ध हुआ, सेकंड विश्व युद्ध हुआ, तो भाई अब तीसरा विश्व युद्ध ना हो जाए इसलिए यूएनओ की स्थापना हुई। हाँ जी, संयुक्त राष्ट्र संगठन, संयुक्त राष्ट्र संघ, जिसको हम यूएनओ के नाम से जानते हैं, you United nation of organisation. इसकी स्थापना समाज में जो संघर्ष उत्पन्न हो रहा है, जो अशांति उत्पन्न हो रही है, जो फाइट उत्पन्न हो रही है, उसको सोल्व करने के लिए, शांति स्थापना करने के लिए की गई है। हम सभी जानते हैं 24 अक्टूबर 1945 को यूएनओ की स्थापना हुई और भारत यूएनओ में शामिल हुआ 30 अक्टूबर 1945 को। भाई अंतर्राष्ट्रीय, भाई जैसे आपके घर में आपकी और आपके भाई की या आपकी और आपकी बहन की फाइट होती है तो कौन रोकता है? पेरेंट्स रोकते हैं। उसी प्रकार से आपके क्षेत्र में फाइट होती है तो कौन रोकता है? पुलिस रोकती है, न्यायपालिका रोकती है। उसी प्रकार से अगर भारत के अंदर दो राज्य के बीच में फाइट होती है तो कौन रोकता है? सुप्रीम कोर्ट रोकता है, सरकार रोकती है। उसी प्रकार से अगर दो मुल्कों के बीच में फाइट होएगी तो कौन रोकेगा? अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी तो कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति, ऐसा संगठन होना चाहिए ना जो दो मुल्कों के बीच की फाइट को, समस्या को समाधान कर सके। तो वही समस्या का समाधान करने के लिए एक यूएनओ का निर्माण किया गया, संयुक्त राष्ट्र संघ, जो 24 अक्टूबर 1945 की इसकी स्थापना हुई है, है ना। तो इसका उद्देश्य क्या था भाई? संघर्ष को रोकना और विश्व में शांति स्थापना करना, यही तो उद्देश्य होएगा। साथ ही साथ समाज में शांति की स्थापना करना। भाई यूएनओ का उद्देश्य क्या है? विश्व में शांति स्थापना करना, समाज में शांति स्थापना करना, जो विश्व की जो समस्याएं, एकजुट जो समस्या उसको रोकथाम करना, हथियारों की होड़ को कम करना, है ना।
तो बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं। अब हमें पता है भाई यूएनओ की स्थापना होगी। यूएनओ का उद्देश्य क्या है? दो या दो देशों के बीच में जो युद्ध होता है उसको रोकने का प्रयास करती है। इसी के साथ साथ उनमें ये शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की भावना भी उत्पन्न करती है। उनका मानना है और, और भारत का, का मानना है कि पूरा विश्व एक परिवार है। अगर हम दूसरे लोगों के साथ, दूसरे मुल्कों के साथ फाइट करते हैं तो इसका असर पूरे विश्व पे देखने को मिलता है। आज जैसे यूक्रेन और रूस के बीच में फाइट हो रही है तो इसका असर पूरे विश्व पे देखने को मिल रहा है। जैसे पेट्रोल महंगा हो रहा है और पाकिस्तान में अनाज महंगा हो रहा है इत्यादि। तो जब दो मुल्कों के बीच में फाइट होती है तो यूएनओ उसमें हस्तक्षेप करके उसमें शांति कराने की कोशिश करता है। जरूरी नहीं है कि ये जब दो मुल्कों के बीच में ही फाइट हो, ये भी हो सकता है कि जब एक मुल्क के बीच में उनके राज्यों के बीच में भी फाइट हो रही हो। जैसे भारत है, एग्जाम्पल अगर हम बात करें कि भारत में हरियाणा पंजाब के बीच में होगी फाइट, हरियाणा और पंजाब के जो दो राज्य हैं उनके बीच में, या एक ही राज्य में ऐसी, ऐसी हिंसा उत्पन्न हो जाए तो यूएनओ राज्य तो यूएनओ सरकार के मदद से किसी देश के अंदर जो हिंसा उत्पन्न होती है उसको रोकने में भी अपनी शांति सेना भेजता है। जरूरी नहीं है कि वो दो देशों के बीच में हुआ है, परंतु ऐसा बहुत कम देखने को मिला है। ये तभी होता है जब बहुत ज़्यादा लेवल पे हिंसा देखने को मिलती है। उदाहरण के लिए बाल्कन क्षेत्र पे जब यूएनओ ने अपनी शांति सेना जब भेजी, इसके साथ साथ रवांडा में भी यूएनओ ने अपनी शांति सेना भेजी, जब रवांडा के देश के अंदर में ही आपस में फाइट होगी। अब हम बात करते हैं ये सब फाइट होने के बाद किया क्या जाता है, यूएनओ क्या करता है। भाई यूएनओ संघर्ष को संघर्ष को रोकने के लिए कुछ कार्य करता है, कुछ नीतियां बनाता है। सबसे पहले होता है वो संघर्ष प्रबंधन की नीति बनाता है। अब संघर्ष प्रबंधन क्या है? संघर्ष प्रबंधन एक प्रकार की ऐसी नीति होती है कि संघर्ष को किस प्रकार से रोका जाए, उस पर किस प्रकार से प्रबंधन किया जाए। किसी कार्य को करने की नीति के लिए जो पहले जो पहले प्लानिंग की जाती है उसी को संघर्ष प्रबंधन के नाम से जाना जाता है। प्लानिंग करना, भाई यूएनओ या फिर कोई भी चीज़ को अगर संघर्ष हो रहा है तो उसको रोकने के लिए पहले प्लानिंग की जाएगी, वहाँ के स्थानीय कारकों का पता लगाया जाएगा संघर्ष क्यों हो रहा है, स्थानीय बेसिक चीज़ से स्टार्ट किया जाएगा, वहाँ के स्थानीय लोगों से बातचीत की जाएगी कि भाई आप यहाँ पे संघर्ष जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है, आप क्या चाहते हो, आप किस साइड पे जाना चाहते हो। इसके साथ साथ वहाँ पे लोकतांत्रिक संस्थाओं के द्वारा उस संघर्ष को समाधान करने की कोशिश की जाती है, मतलब लोगों की चुनी हुई सरकार के द्वारा ही वहाँ पे सॉल्यूशन करने की कोशिश की जाती है। इसी के साथ साथ इस संघर्ष को बातचीत करने के बातचीत के द्वारा भी संघर्ष को रोका जा सकता है। इसी के साथ साथ हम बात करें कि संघर्ष की स्थिति की पहचान करके कि भाई संघर्ष की स्थिति कि भाई इस वाले क्षेत्र में या ये संघर्ष का मुख्य केंद्र बिंदु है, यहाँ पे संघर्ष बहुत ज़्यादा अधिक हो सकता है, तो उस क्षेत्र को स्थिति की पहचान करके वहाँ पहले शांति सेना तो पहले शांति सेना भेज के वहाँ पे शांति कायम करता है। इसी के साथ साथ है संघर्ष के कारकों का पता लगाना। जी हाँ, संघर्ष प्रबंधन का कार्य क्या होता है? संघर्ष प्रबंधन एक प्रकार से ऐसी कमेटी या ऐसा संगठन होता है जो किसी संघर्ष के बारे में जानकारी रखता हो कि भाई संघर्ष क्यों उत्पन्न हो रहा है, वहाँ के उसकी एक नीति बनाना, किसी ऐसे संघर्ष को समाप्त करने के लिए एक ऐसी नीति बनाई जाती है कि संघर्ष क्यों हो रहा है, उसके पीछे रीज़न क्या है, उस संघर्ष का समाधान कैसे किया जाए, तो वो एक संघर्षण संघर्ष प्रबंधन के द्वारा किया जाता है। इसमें देखा गया है कि स्थानीय कारकों के के द्वारा संघर्ष का पता लगाने की कोशिश की जाती है, लोकतांत्रिक संस्थाओं के द्वारा उस संघर्ष को समाप्त करने की कोशिश की जाती है, लोगों से बातचीत करके संघर्ष को समाप्त करने की कोशिश की जाती है, संघर्ष की स्थिति की पहचान करके या संघर्ष के कारकों का पता लगा के। अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हम उदाहरण के लिए हम मैं बता सकता हूँ, जैसे अक्सर देखा गया था कि आज से कुछ साल पहले की अगर हम बात करते हैं, 10-15 साल 20 साल पहले, तो जम्मू कश्मीर में अक्सर संघर्ष देखने को मिलता था। वहाँ पे कुछ ऐसे अलगाववादी ऐसे लोग होते थे जो कि भारत के लोग और भारत की सरकार के खिलाफ आंदोलन करते थे, है ना। तो सरकार ने क्या करा, एक संघर्ष प्रबंधन का एक निर्माण करा। उस संघर्ष प्रबंधन का कार्य क्या था, उस संघर्ष को रोकना, कि वहाँ के स्थानीय लोगों से बातचीत करना कि वो क्या चाहते हैं, वो किस प्रकार से शांति उत्पन्न करना चाहते हैं, उन उन लोगों की समस्याओं को को सुनना। इसके बाद वहाँ पे लोकतांत्रिक सरकार की स्थापना करना कि वहाँ पे लोगों के द्वारा खुद के प्रतिनिधि ही वहाँ पे शासन करें, वहाँ से लोगों से बातचीत करना तथा स्थिति की पहचान करके उन लोगों को पकड़ के निकालना जो कि वहाँ पे अशांति फैला रहे हैं और उनके ऊपर कार्रवाई करना। साथ के साथ ऐसे मुद्दों को पता लगाना कि जिस मुद्दों की वजह से वहाँ पे फाइट हो रही है, संघर्ष हो रहा है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। बस समाप्त होने वाला है। इसके साथ साथ है, अभी हमने बात करा संघर्ष प्रबंधन। संघर्ष प्रबंधन के साथ साथ उनका कुछ और कार्य भी होता है, जैसे निपटान। संघर्ष प्रबंधन के साथ क्या होता है, संघर्ष निपटान और संघर्ष को रोकथाम। अभी हमने प्रबंधन का काम बारे में पढ़ा। प्रबंधन एक प्रकार से का ऐसा नीति निर्माण होता है जिसमें संघर्ष को समाप्त करने की कोशिश की जाती है और उसमें सभी नीतियों का निर्माण किया जाता है। इसी के साथ साथ संघर्ष का निपटान या संघर्ष का निपटारा किस प्रकार से किया जाए, विरोधाभास प्रबंधन के द्वारा या फिर रोकथाम के द्वारा। जब हम विरोधाभास प्रबंधन की बात करते हैं तो उसमें हम बात करते हैं पुलिसिंग के द्वारा, कानून प्रक्रिया के द्वारा, अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के चार्टर के द्वारा।
जब अगर किसी संघर्ष में अगर कोई बंदा या कोई अगर संगठन अगर प्यार से नहीं बात मानता तो वहाँ पे सरकार क्या करती है, वहाँ पे फोर्सफुली या फिर या पुलिस की सहायता से उस संघर्ष को समाप्त करने की कोशिश की जाती है। जैसे आपके क्षेत्र में अगर कोई संघर्ष हो जाता है तो सरकार वहाँ पे वहाँ पे पुलिस पहले आपसे प्यार मोहब्बत से बोलेगी जी आप आपने अपने आप घर पे जाइए, परंतु अगर आप बात नहीं मानते और, और ज़्यादा फाइट करने की कोशिश करते हो तो पुलिस वहाँ पे अपना बल प्रयोग करती है। तो पुलिसिंग के द्वारा संघर्ष को रोका जाता है, मतलब विरोधाभास प्रबंधन के द्वारा में पुलिसिंग के द्वारा, कानूनी प्रक्रिया के द्वारा, तो कानूनी रूप से आपको फिर जेल में बंद कर दिया जाएगा अगर आप हड़ताल करते हो या फिर कोई चीज़ को तोड़ फोड़ करते हो। तो अब वहाँ पे जो विरोधाभास प्रबंधन के अंतर्गत आता है कि कानूनी प्रक्रिया का के द्वारा अब आपके ऊपर एक्शन लिया जाएगा, है ना। इसी प्रक्रिया के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय कानूनी कानूनों के चार्टर के द्वारा आपके ऊपर एक्शन लिया जाएगा। आप सभी ने एक वेब सीरीज तो देखी होगी, हाँ जी, जैसे मनी हाइस्ट, तो उसमें कानूनी प्रक्रिया का वो उल्लंघन भी करते हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय कानूनों की भी उनको सुननी पड़ती है। तो इसी के साथ साथ अब हम बात करते हैं रोकथाम के लिए। अगर हम रोकथाम की बात करते हैं तो संघर्ष पर प्रबंधन के द्वारा रोकथाम का भी एक कार्य किया जाता है, जैसे बातचीत के द्वारा, समझौते के द्वारा, तीसरे पक्ष के हस्तक्षेप हस्तक्षेप के द्वारा। जैसे रूस और अभी यूक्रेन में फाइट हो रही है तो भाई बाहर तो कभी कोई मुल्क बोलता है कि भाई हम आपको ऑफर करते हैं कि आप यूक्रेन वाले और रूस वाले हमारे मंच पे आके या हम आपके बीच में बातचीत से इस संघर्ष को समाप्त करवाना चाहते हैं। बहुत सारे मुल्क भारत पे दबाव डालते हैं कि आप रूस से बात करो और ये फाइट को समाप्त कराने की कोशिश करो। यहाँ तक कि तीसरे पक्ष के हस्तक्षेप के द्वारा भी, जैसे अभी आपने देखा कि भारत के प्रधानमंत्री ने रूस के राष्ट्रपति से संघर्ष समाप्त करने की अपील भी की थी। तो अगर तीसरे पक्ष के द्वारा अक्सर देखा गया है कि इस संघर्ष को समाप्त करने की कोशिश की जाती है, तो यहाँ पे इतने पॉइंट है, आप जो तो अपने शब्दों में एक्सप्लेन कर सकते हो, है ना। मतलब बहुत इतना आंसर बड़ा हो जाएगा कि आपकी 10-12 शीटें भर सकती है, 10-12 सॉरी पेजेस आसानी से भर सकते हैं। इसके बाद है शांति द्वारा तनाव कम करके। जी हाँ, हम दोनों पार्टियों से पूछ के कि भाई आपकी समस्या ये, आपकी समस्या ये है, अच्छा दोनों में एक काम करते हैं, एक सॉल्यूशन पे आते हैं, आपका इतना फ़ायदा, आपका इतना फ़ायदा। तो एक जिसको हम कॉम्प्रोमाइज़ के नाम से जानते हैं, उसके द्वारा भी हम संघर्ष को रोक सकते हैं। तो संघर्ष को संघर्ष प्रबंधन के द्वारा, एक निपटारा पद्धति के द्वारा तथा रोकथाम के द्वारा संघर्ष को कम किया जा सकता है। इसके बाद अगर हम गांधी जी के विचारधाराओं की बात करें हैं कि भाई गांधी जी के माध्यम से संघर्ष को किस प्रकार से रोका जाए, तो उनका मानना था कि सत्याग्रह के द्वारा हम संघर्ष को रोक सकते हैं। अब, अब सत्याग्रह क्या होता है, मैं आपको बता चुका हूं कि गांधी जी की विचारधारा के अंतर्गत आता है सत्याग्रह, अहिंसा और शांति, है ना। उनका मानना था कि सत्याग्रह के द्वारा हम संघर्ष को रोक सकते हैं, हमें सत्य पे खड़ा रहना पड़ेगा, हमें झूठ का सहारा नहीं लेना। हम सत्याग्रह के द्वारा, जैसे गांधी जी ने सत्याग्रह के द्वारा देश में आज़ादी दिलाई, उनका मानना था कि जो हम कार्य कर रहे हैं वो पूरा सत्य है, हम, हम किसी झूठ का सहारा नहीं ले रहे हैं। इसके साथ ही साथ समझौते के द्वारा ही संघर्ष रोका जा सकता है। ऐसा नहीं है कि भाई सामने वाली पार्टी ने भी कसम खा रखी है और तुमने भी कसम खा रखी है, ना आप झुकोगे ना वो झुकेगा। यहाँ पे झुकना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप झुकोगे तभी संघर्ष समाप्त होएगा। पुष्पा बनने की जरूरत नहीं है यहाँ पे कि झुकना नहीं है, यहाँ पे झुकोगे तभी संघर्ष समाप्त होएगा। अगर दोनों पार्टियों में से कोई पार्टी झुकना नहीं चाहती, दोनों पार्टी अगर संघर्ष समाप्त करना नहीं चाहती, तो भाई संघर्ष समाप्त नहीं होने वाला। तो यहाँ पे समझौता के द्वारा, कॉम्प्रोमाइज़ के द्वारा, और जब भी जब भी कॉम्प्रोमाइज़ होता है तो दोनों पार्टियों का ही भला होता है, दोनों पार्टियों का कुछ ना कुछ फायदा हो, होता है, कुछ ना कुछ नुकसान होना है, लेकिन नुकसान ना मात्र का होता है, फायदा दोनों को ही अधिक होता है। इसके साथ हम बात करते हैं न्याय के लिए लड़ना चाहिए, अन्याय के लिए नहीं। तो सत्याग्रहियों का मानना है कि हमें हमेशा न्याय के लिए ही लड़ना चाहिए, किसी अन्याय के लिए नहीं लड़ना चाहिए। भाई वही व्यक्ति फाइट करेगा जिसकी आवश्यकता पूरी नहीं होगी, जिसके अधिकार नहीं मिलेगी, और जब अधिकार नहीं मिल रहे तो वो तो फाइट तो करेगा, और अगर उसे अधिकार मिल रहे हैं इट मीन्स उसे न्याय मिल रहा है। अगर उसे अधिकार नहीं मिल रहा है तो उसके साथ अन्याय हो रहा है, तो बेसिकली अन्याय के लिए ही फाइट होएगी, अन्याय के लिए फाइट नहीं होएगी, वो न्याय के लिए होएगी, क्योंकि उसे न्याय नहीं मिल रहा है ना। तो अगला पॉइंट है व्यक्तिगत ईमानदारी जरूरी। भाई संघर्ष के, अगर संघर्ष को रोकना है सत्याग्रह के द्वारा तो आपको व्यक्तिगत ईमानदारी की जरूरत है। जैसे पुराने टाइम में जो हमारे क्रांतिकारियों ने करा है, भाई अंग्रेजों ने कुछ ऐसे क्रांतिकारियों को, भाई जैसे पैसों के थ्रू, जैसे अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ था तो कुछ ऐसे भारतीय लोग थे जो कि अंग्रेजों से मिल गए थे। अगर उन्होंने अपनी ईमानदारियों को ही धोखा दे दिया और चंद पैसों के लिए भारतीय क्रांतिकारियों से उन्होंने धोखा कर दिया, तो ये उचित नहीं था। तो यहाँ पे बोला गया है कि व्यक्तिगत ईमानदारी आपकी जरूरी होनी चाहिए कि अगर आप किसी चीज़ के लिए खड़े हो, अगर आप किसी, किसी को न्याय दिलाने के लिए खड़े हो तो तब तक खड़े रहो जब तक उसे न्याय नहीं मिलता, है ना। तो इसमें हम बहुत सारे हम एग्जाम्पल देख सकते हैं संघर्ष रोकने के लिए। अब हम बात करते हैं उद्देश्य स्पष्ट होना चाहिए और समाज हित। भाई सत्याग्रह के द्वारा जो भी संघर्ष स्थापित, संघर्ष को समाप्त करने के लिए जो खड़े होते हैं उनका एक ही उद्देश्य होना चाहिए और उद्देश्य स्पष्ट होना चाहिए। हमारी मांगे ये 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 हमारी मांगे और हमारी इन मांगों को आपको पूरा करना है।
जैसे अभी हम देख सकते हैं कि भाई अब दिल्ली में अभी अभी किसान आंदोलन हुआ तो उनकी मांगे स्पष्ट थी कि हमें ये चाहिए ये चाहिए बस। तो उन्होंने अपनी मांगों को, जब तक उन्होंने उनकी मांगे पूरी नहीं हुई, उन्होंने संघर्ष करा, वो उन्होंने सत्याग्रहियों के द्वारा संघर्ष करा ताकि उनके पूरे समाज का हित हो सके। बस अब ये लास्ट पेज है और ये अब समाप्त हो जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं पोस्ट कॉन्फ्लिक्ट रिस्ट्रिक्शन फ्रेमवर्क, जो कि 2002 में आया। पीसीआरएफ, पीसीआरएफ में एक रिपोर्ट प्रकाशित हुई। उस रिपोर्ट का मानना था कि भाई संघर्ष को तीन प्रकार से देखा जा सकता है, पहला चरण, द्वितीय चरण, तीसरा चरण। पहला चरण वो होता है कि बड़े पैमाने के बाद हिंसा की समाप्ति के बाद आता है। जब किसी मुल्क में या जब बड़े पैमाने पर जो संघर्ष उत्पन्न होता है, जब वो संघर्ष समाप्त हो जाता है, उसके बाद पहला पहला चरण आता है। इस चरण में क्या होता है, बुनियादी सुरक्षा प्रदान की जाती है। जैसे अभी हमने देखा कि भाई अभी तुर्क में, जी हाँ, तुर्कमेनिस्तान में, अभी तुर्क में भूकंप आ गया था, अर्थक्वेक आ गया था। तो बड़े पैमाने पे जब अर्थक्वेक आया वहाँ पे, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा जान माल का नुकसान हुआ। तो अब भारत, तो वहाँ पे क्या है, वहाँ के लोगों की अब पहला काम क्या हुआ, पहला काम हुआ उनको बुनियादी सुरक्षा प्रदान की जाए। वहाँ के लोग जहाँ पे अर्थक्वेक आया था वहाँ के लोगों को वहाँ से हटा के कुछ ऐसे स्थानों पे भेजना जहाँ पे वो जहाँ पे वो सुरक्षित महसूस कर सके। इसलिए उन्होंने वहाँ पे टेंट तंबू और तंबू लगाए हुए थे ताकि लोग काफ़ी ज़्यादा संख्या में वहाँ अपने आप को सुरक्षित महसूस कर सकें। उसके साथ साथ आपातकालीन सेवाएँ प्रदान करना। भाई फर्स्ट फेज में क्या हुआ, यहाँ पे अगर एक आप एग्जाम्पल, अगर तुर्क का एग्जाम्पल से करते हो तो आपको काफ़ी अच्छी तरह समझ में आ, आ जाएगा कि लोगों को वहाँ पे आपातकालीन मानवीय सेवा प्रदान करना, एटलीस्ट इतना खाना पहुँचाए जाना, इतनी सेवाएँ पहुँचाए जाना, भाई खाना पानी उनको पहुँचाना ताकि वो जिंदा रह सकें। कुछ कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने चार चार दिन से कुछ खाया नहीं है, कुछ पिया नहीं है, तो एटलीस्ट उनके लिए क्या थोड़ा बहुत ही सही, लेकिन मानवीय सेवाएँ पहुँचाए जाना। और साथ के साथ जब पहला चरण आता है तो जब बहुत बड़ी हिंसा के द्वारा, संघर्ष के द्वारा जब पहला चरण आता है तो वहाँ बड़े पैमाने पर हिंसा के बाद ये आता है, वहाँ पे वहाँ पे बुनियादी सुरक्षा प्रदान कर की जाती है और सैन्य हस्तक्षेप होता है। भाई इतने हिंसा होने के बावजूद, इतना संघर्ष होने के बावजूद वहाँ पे आम लोगों के द्वारा वो चीज़ कंट्रोल नहीं होती, तो सेना को वहाँ पे बुलाया जाता है। जैसे भारतीय सेना भी वहाँ पे गई, तो भारतीय सेना पहले चरण में भी वहाँ पे गई, दूसरे चरण में भी वहाँ पे रही, और तीसरा चरण था कब, जब भारतीय सेना वापस आ गई। तो हम ये इस एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। तो भाई भारतीय सेना वहाँ पे गई, भारतीय सेना ने वहाँ पे आपातकालीन मानव सेना सेवाएँ प्रदान करी, वहाँ पे बुनियादी सुरक्षा प्रदान करी, है ना। इसी के साथ साथ अगर हम दूसरे चरण की बात करते हैं तो वहाँ पे जब ये सब होने के बाद धीरे धीरे अर्थव्यवस्था अपनी पटरी पर आती है, अर्थव्यवस्था को बढ़ावा दिया जाता है। जैसे भूकंप में वहाँ पे हॉस्पिटल तबाह हो गए, स्कूल तबाह हो गए, रोड रोड भी तबाह हो गए, पेड़ पौधे, तो धीरे धीरे उन हॉस्पिटल्स को, उन स्कूलों को बनाने की कोशिश की जाती है, उनका रीनिर्माण किया जाता है। इसके साथ साथ वहाँ पे भौतिक पुनर् पुनर्निर्माण की कोशिश की जाती है। जो जान माल का नुकसान हुआ है, अब भाई जो जान का नुकसान हो गया उसका तो हर्जाना नहीं किया जा सकता, लेकिन जो माल का नुकसान हुआ है उसको फिर से वहाँ से जो चीज़ बच सकती है उसको निकाला जाए। उसके बाद वहाँ पे न्यायिक प्रक्रिया और सामाजिक कल्याण शुरू होता है। वहाँ पे जो लोग एक्सपायर हुए हैं, जो लोग जिंदा बच गए हैं, जो लोग एक्सपायर हुए हैं, उनको समाज के द्वारा, सरकार के द्वारा उनको कुछ राहत पहुँचाने की कोशिश की जाती है। उनको कुछ आर्थिक रूप से और उनको आर्थिक रूप से और सामाजिक रूप से उनको कुछ प्रदान किया जाता है, कुछ पैसों के द्वारा, कुछ आवासों के द्वारा। इसके साथ साथ उनकी शिक्षा, स्वास्थ्य और आदि की देखभाल भी की जाती है। तो हम देख सकते हैं भाई, जब जैसे तुर्क में भूकंप आया तो आने के बाद पहला फेस ये था, जब कुछ दिन बीत गए थे, दो एक हफ्ता बीत गया था, तो उसके बाद ये फेस था। जब दस दिन बारह दिन हो गए थे, जब भारतीय सेना आ गई थी, तो ये फेस था। ये अंतिम चरण कहा जाता है। इनका मानना है कि भाई ये ये संघर्ष जो ये रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी पीसीआरएफ के द्वारा सन 2002 में, इसमें यह था कि तीन चरण होते हैं। पहला, दूसरा आपको समझ में आ गया, थर्ड में क्या था, अंतिम चरण में क्या होता है, शांति सेना की वापसी होती है। भाई जैसे भारत ने अपनी सेना को वापस बुला लिया, जब वो जब सब चीज़ निपट गई थी, सब चीज़ सही हो गया था, तो भारतीय सेना तुर्क से वापस आ गई थी। ये मैं आपको सिर्फ एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ, आप चाहो तो किसी एक युद्ध का एग्जाम्पल भी लिख सकते हो। साथ के साथ सामान्य रूप से काम करना शुरू कर दिया ना। अब वहाँ पे लोग जहाँ पे भूकंप आया था, अब वहाँ के लोग सामान्य रूप से अपना वही पूरा दिनचर्या का कार्य कर रहे होंगे जो पहले किया जाता था। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यार आप लाइक करो मत करो ठीक है, लेकिन कमेंट जरूर कर दे करो, क्योंकि आपके कमेंट हमारे लिए मोटिवेशन का कार्य करते हैं। बस ये लास्ट पेज है, उसके बाद ये वीडियो समाप्त हो जाएगी। अब हम बात करते हैं अहिंसा और हिंसा संघर्ष में अंतर। ये काफ़ी बड़ा चैप्टर है आपका, अठारह बीस पेजों के आसपास का है। तो आज हम बात करते हैं अहिंसा और संघर्ष के बीच में अंतर क्या है। भाई अहिंसा और हिंसक संघर्ष के बीच में सिंपल सा है, अभी हमने पीछे बात करी है। अहिंसात्मक संघर्ष वो होता है जो कम से कम दो पक्षों के बीच में जो संघर्ष होता है वो अहिंसात्मक संघर्ष के का रूप होता है। इसमें शांति को महत्व दिया जाता है, इसमें बातचीत के द्वारा संघर्ष को कम करने की कोशिश की जाती है। इसमें जो संघर्ष को समाप्त करने की कोशिश की जाती है वो सत्याग्रह के द्वारा, जैसे महात्मा गांधी ने आज़ादी के लिए जो संघर्ष किया है उसमें सत्याग्रह का यूज़ किया गया है। सत्य इसमें अंतर्राष्ट्रीय संगठनों, विदेशी विनिवेशों और स्थानीय बाजारों के बीच व्यापार के द्वारा इस संघर्ष को कम किया जाता है। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं, अगर हम अगर हम अहिंसक रूप से संघर्ष को समाप्त करने की कोशिश करते हैं तो उसमें इन सभी चीज़ों को, इन सभी बातों को हम उतार सकते हैं कि बातचीत के द्वारा, शांति को महत्व देने के द्वारा, सत्याग्रह के द्वारा, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के द्वारा, विदेशी निवेशों। भाई अब यूक्रेन में भी तो रूस का कहीं ना कहीं पहले निवेश हुआ होगा, ऐसे इसी प्रकार से रूस में भी तो यूक्रेन का निवेश हुआ होगा। तो अगर वो निवेश कंटिन्यू करना चाहते तो पहले शांति स्थापित करनी पड़ेगी, है ना। इसी प्रकार से अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, जैसे भारत और भारत और चीन के बीच में अक्सर देखा गया है कि संघर्ष की स्थिति बनी होती है, परंतु चीन और जब भारत के बीच में संघर्ष की जब ये कंडीशन कुछ ज़्यादा हो जाती है तो ऐसा नहीं है कि भारत चीन से चीज़ें लेना बंद कर दे या चीन भारत से चीज़ें लेना बंद कर दे। अगर आप बहुत ज़्यादा संघर्ष उत्पन्न होता है तब ये किया जा सकता है। जैसे भारत पाकिस्तान के बीच में था, पाकिस्तान की सरकार ने भारत से अनाज और मेडिसिन लेना बंद कर दिया था, बाद में उनको मुंह की खानी पड़ी और उन्होंने भारत से अपील करी। तो यहाँ पे देखा गया है कि विदेशी निवेशों के द्वारा, बाजारों के द्वारा, व्यापार के द्वारा भी संघर्ष, जब किसी दो मुल्कों में व्यापार होगा तो धीरे धीरे वहाँ पर शांति और प्रेम बढ़ना शुरू हो जाता है। तो अब हम बात करते हैं हिंसक संघर्ष की। हिंसक संघर्ष में क्या होता है, यहाँ पे दो या दो से अधिक लोगों के पक्षों के बीच में ये देखने को मिलता है। हिंसक संघर्ष में क्या होता है, हिंसा द्वारा विरोधी पक्षों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जाती है। भाई मेरा चाहे कुछ भी हो लेकिन सामने वाला जिंदा नहीं रहना वो चाहिए, इस प्रकार की प्रवृत्ति होती है। यहाँ पे दो लोगों के बीच में, दो संगठनों के बीच में होता गया हिंसा होती है कि भाई सामने वाले को पूरा नुकसान पहुंचाना ही है। इसके साथ साथ हिंसक गतिविधियों, हिंसक गतिविधियों का गत, हिंसक हिंसक गतिविधियों द्वारा युद्ध करना, भाई हथियारों से, गोली बारूद से, तोपों से, न्यूक्लियर बम से, और अंत में इसमें क्या किया जाता है, हथियारों का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो अभी आपने देखा कि अहिंसात्मक संघर्ष और हिंसात्मक संघर्ष में अंतर क्या है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए। आपका पूरा चैप्टर समझा दिया गया है, इसमें से चार पांच क्वेश्चंस में से कुछ भी दो क्वेश्चन या एक क्वेश्चन आना आना है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सब्सक्राइब करो मत करो, शेयर करो मत करो, लेकिन कमेंट जरूर कर दो। आपका कमेंट हमारे लिए मोटिवेशन का कार्य करता है। आपके लिए एक खुशखबरी है, आपके हम आपके लिए लाए इसी प्रकार से पूरी बुक के हर एक चैप्टर की, हर एक चैप्टर और पूरी बुक और हर एक विषय के हम आपके लिए इसी प्रकार के नोट्स लेके आए हैं। अगर आप हमारा बेसिक नोट्स के अगर बेसिक कोर्स के साथ जुड़ते हो तो आपको पूरी बुक के ऐसे ही पीडीएफ नोट्स दे दिए जाएंगे। अगर आप हमारे स्टैंडर्ड कोर्स के साथ जुड़ते हो तो आपके पीडीएफ नोट्स के साथ साथ आपको पूरी बुक की जो वीडियो की आठ से दस वीडियो आने वाली है पूरी बुक की, उसमें आपको पूरा कोर्स कंप्लीट करा दिया जाएगा जो आपके एग्जाम में आना है। आठ से दस क्वेश्चन आप पढ़ के जाओ, वही क्वेश्चन के आपके आठ क्वेश्चन वही आने हैं। जो भी आप चाहो तो पाँच छः क्वेश्चन आप कर सकते हो।
चार या पांच क्वेश्चन। इसी के साथ साथ अगर आप हमारे एडवांस कोर्स के साथ जुड़ते हो तो आपको फर्स्ट सेकंड ऑप्शन तो मिलता ही है, साथ के साथ आपको लाइव स्ट्रीमिंग भी मिलती है, व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में में हमारे से जुड़ने का मौका मिलता है। और आपके जो भी टॉपिक है जो आपको समझ में नहीं आ रहा वो आप हमें व्हाट्सएप करके या फिर टेलीग्राम करके आप हमें बता सकते हो कि हमें ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है, तो हम केवल और केवल आपके लिए वो वीडियो लेके आ, आ जाएगी एज सुन एज पॉसिबल। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कीजिए। अब ऐसे ही अब रोज़ कंटिन्यू आपको वीडियो देखने को मिलती रहेगी आपके सभी विषयों की, चाहे वो Political Science हो, क्या वो हिस्ट्री हो, क्या वो Political Science, history, eco, pol science, geography, कोई सा भी विषय क्यों ना हो BA प्रोग्राम से संबंधित और बीकॉम का भी। अगली वीडियो तक जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।